नमस्कार मित्रों, मैं doctor Anand Jayant Kale, consultant plastic surgeon और डायरेक्टर LakeCity Hospital, फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित हूँ। आज हम बात करेंगे एक बहुत कॉमन टॉपिक की। बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं इसके, उनको हम कहते हैं साइलेंसर बर्न्स। कई बार एक्सीडेंट इस तरह से हो जाता है कि जो हमारा जो टू व्हीलर होता है उसमें साइलेंसर होता है, वो हॉट मेटल, बहुत गर्म धातु होता है, उसका तापमान होता है साढ़े तीन चार हज़ार डिग्री। और एक्सीडेंट ऐसे होता है कि हम या तो बैठते समय पैर हमारा उससे छू जाता है, या फिर जो टू व्हीलर होता है वो टकरा के गिर जाने के बाद हमारे शरीर पे गिर जाता है और वो साइलेंसर वाला जो पोर्शन है हमारे पैरों से चिपक जाता है आके। ये जो साइलेंसर बर्न होते हैं ये गहरे होते हैं, ये गर्म पानी से जो जलता है उससे कई गुना ज़्यादा हीट ट्रांसफ़र होती है, इसलिए ये सब थर्ड डिग्री बर्न्स होते हैं। अक्सर हमारे पास जो पेशेंट्स आते हैं वो एक महीना डेढ़ महीना यहाँ वहाँ इलाज करा के और फिर उनको ये समझ में आता है छोटा सा ही तो हिस्सा है लेकिन साइलेंसर से जल गया है, अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, कोई ऐसी मलहम बता दीजिए जिससे ये ठीक हो जाए। साइलेंसर बर्न अगर साइजेबल या उसका बड़ा साइज़ है तो उसको स्किन ग्राफ्ट की ज़रूरत पड़ती है, वो अपने आप भरने वाली स्थिति में नहीं होता। तो पहले वो जो चमड़ा होता है जो गहरा जलने की वजह से चमड़ी चमड़े में बदल गई है उसको निकालना पड़ता है, फिर उसके बाद ड्रेसिंग्स करनी होती हैं और जब वो एरिया सुर्ख लाल हो जाता है तो उसके ऊपर हम स्किन ग्राफ्ट करके उस घाव को भरते हैं। साइलेंसर बर्न डीप होने की वजह से निशान भी छोड़ते हैं, गहरे गड्ढे भी हो जाते हैं उस जगह पे। स्किन ग्राफ्ट करने के बाद भी चमड़ी नॉर्मल नहीं होती कभी। अगर हम उसको भी कॉस्मेटिक करेक्शन करके और ठीक कराना चाहते हैं तो फिर टिश्यू एक्सपेंडर्स का इस्तेमाल करके उनको हम करेक्ट करते हैं। टिश्यू एक्सपेंडर के बारे में मेरा एक सेपरेट वीडियो है जिसको आप देख सकते हैं और उससे आपको ये जानकारी मिल सकती है कि टिश्यू एक्सपेंडर को हम इस तरह के स्कार्स में कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो ये थी इंफॉर्मेशन साइलेंसर बर्न के बारे में। फिर एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपके सामने उपस्थित होऊंगा। नमस्कार।